प्रेस्टे बेल आइकन उन दी यूट्यूब आप आप सब का टियार के न्यूज पर तो हमें खबर आई है कि माहे रमजान के मुबारक मौके पर पाकिस्तान में जो है फूड प्राइज़'s 45% इंक्रीज हो चुकी हैं ये बहुत ही अफसौस की बात है और मैं इस वक्त मौची हूँ भारत की कशमीर के सबजी मंडी में और हम यहाँ पर पता करेंगे कि क्या यहाँ बहुत ही अफसोसनाग बात है जो हमारे मुसलमान भाई बहन पीयों के में हैं वह किस कदर महंगाई के नीचे दबे हुए हैं और उनकी यह जो तकलीफ है वो हम से देखी नहीं जाती तो हम थोड़ा सा कंपारेशन करेंगे कि भारत के कश्मीर में भी क्या ऐसी हाला थैं कि य या सेम हैं या घड़ चुकी हैं हम यहां पर कुछ सब्जियों की प्राइज और फूड रेट्स पता करते हैं यहां की शॉपकीपर से बात करके तो आएए हम सब्जी मंडी के कुछ नजारे भी देखते हैं और लोगों से बात भी करते हैं चली मेंसर अजयायर सब्सक्राइब कर दो इस बात शॉपकीपार्ण जानख है सब्सक्राइब कर दो रहां या फ्राव झाला अजयार अजूँझ की शॉपकीपर्ड़ जानब भाहर मेंजी आंवारा कुच्छ प्रशूंट या थैंजी बाहरे तो तो फिर्टी न तो आजकर और्दो मांजिकात क्या स्की सोरी बोजन एंड यह मंचना कशिरता गांकी है तो आप मुझे बताईए कि यह बताईए कि यहां पर यह यूट्यूब चैनल पर वाज हम आपके लिए एक बहुतरीन वीडियो लेकि आए हैं जिसमें आपको काफी कुछ जानने को मिल देखें और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर दें चलिए साथ मिलके यह वीडियो देखते हैं जैहिंद जै भारत आलू का क्या प्राइज है इस प्यास का क्या प्राइज जरब बताईए यह आलू है वाइट वाला जलंदर वाला यह बेचते हैं सो का 6 किलो हो गया स प्रेश टमाटर है सो का 3 किलो समझो 30 रुपए से 1-2 रुपया उपर है 130 बाटीस रुपए किलो होता है तमाटर आप मुझे बताईए क्या माहे रमजान में कश्मीर में आपको ऐसे लग रहा है कि सबजीयों के दाम बढ़ चुके हैं सबजीयों के दाम तो बढ़े हैं ले कि रमजान से पहले किरेश कं दे न ağने रिट बढ़े कुछ को आइटम में सेम रेट कुछ आइटम में बढ़ गया है और कितना ज्यादा बढ़ा है अगर बढ़ा पी है तो मितलब जैसे मटक के रमजान से पहले था 100 का 4 कृलू 25 किलो आज है यह असी रुपय किलो आचा अ अच्छा तो तो दोस्तों यहां पर हमें यह पता चल रहा है कि यहां भी प्राइज़स इंकरीज हुई है अलबता इतनी भी नहीं जितनी की हमारे जो भाई-बेहन उस पार हैं वो अनफॉर्चुनेटली बहुत ज्ञादा क्या आपको पता है कि पार के जो हमारे भाई-बेह हैंने वो भी मुसल्मान हैं वो भी रोज़ेदार हैं माशालला लेकिन क्या आपको पता है कि वहां पर प्यास एक सो चालीस रुपए किलो और टमाटर लगबग एक सो पचास रुपए किलो की मिल रही है आपने सुना महां का इतना बढ़ गए कि इसी रियासत के उनके साथ बहुत जुल्म हो रहा है उनके सब्सक्राइब के रेड बहुत ज्यादा बढ़ चुके आप सोचे देढ रुपए वहां की रेट आस्मान उपे चड़ गया है जी तो आप कि रमजान में तो और भी बढ़ा दिया है तो आप कुछ कहना चाहेंगे उनकी गौवर्मेंट को कि किस तरह वो सब्जियों के रेट कम करें लोगों के लिए जिस तरह यहां होता है माई रमजान में उतना मुनाफ़ा हम रखते ही नहीं जितना रखना चाहिए हम दो रुपय तीन रुपय चार रुपय रखते हैं अपने लिए उनको भी ऐसा ही करना चाहिए और वहां की गौवर्मेंट को पहले यह सोचना चाहिए कि यह माई मुबारक है बरकतु का महीना है इसलिए इनको यह सोचना है जैस को कम हो गवर्मेंट बतानी चाहिए वैसे आम गरीब इंसान कैसे बचेगा अमीर की बात छोड़ो जो सतर असीन लाख रुप्या कमाता है महीना उसकी बात छोड़ो जो 400-500 दिन में कमाता है शाम को खाता है उसका सोचना है वह तो गवर्मेंट को उस पर कंट्रोल करना चाहि चाहिए खास करके जो हमारी रियास्त का हिस्ता है उस तरफ उनके लिए जो मुनाफ़ा होता है सबजियों पर वो कम होना चाहिए खास करके माहर रमजान में ये इनका कहना है और जाहिर सी बात है कि हमें बुरा लगता है हमारे वो जो रोज़दार भाई बहने वो किस तरह इन्फलेशन और महंगाई की तले दबे हुए हैं इस वक्त चलिए हम और पता करते हैं कि यहां पर आटे, चावल, डाल और इन सब चीजों की रेट्स क्या चल रही है तो नाजरीन अब हम आच चुके एक चिकन सेलर के पास इसी मार्केट में अब हम इन से पता करते हैं कि चिकन की क्या प्राइजस चल रही हैं कश्मीर में असलालेकूम जनाब, बाहर रमजान, मुबारक शूर सारने अंग और मुझा आपसे ये पूचना था हम ज़रा असकरा उर्द मंसकाथ, मुझा आपसे पूचना था कि चिकन की इस वक क्या रेट्स चल रही हैं इस वक तो एक सो टीच चल रहे हैं, बैलर मैं बड़े हैं इसमें कोई बार उसर नहीं होता है एक दो दिन में देखें कि यहां वही है जैसे पहले था रमजान तो एक चालिस एक टेट सो एक तो चालिस तो आमरेट ती मुझे आपको पूछना है कि बॉर्डर पार जो है वहाँ साड़े साथ सो रुपए किलो है चिकन का वह भी माहे रमजान में तो आप क्या कहना चाहेंगी वहां की गौवर्मेंट को कि चिकन की प्राइज कैसे कम कर सकते हैं वह ताकि वहां के लोगों को जो है जो बॉर्डर प्राइज के लिए उन पर हो रही है तो आप क्या कहना चाहेंगे गौवर्मेंट को कि कैसे वह रेट्स कम करें चिकन का हम तो अपनी स्टेट की बात करें तो दोस्तों आप लोगों ने देखा यह क्या कह रहे हैं कि हम अपने स्टेट की बात करेंगे हमें कुछ खास पता हैं नहीं है कि महों क्या रहा है चल क्या रहा है लेकं कि यहां पर सिर्फ सो तक के जी chancellor के मिलता है पूरा फुल चिकंछ मिलता है तो यह कुछ चीजे हैं आँरे हम आटे डाल आते चावल की इनकी भी प्राइस पता करते तें झाले लुणता गयास दो घगता गयास दो तो उन्साथ का रवाट जो तो जगता राँ जाँ जगता राँ भाट ज जगता राँ कि असलालेकुम जनाब माहे रमजान मुबारुक शुब तो ही अच्छा मैं आप से कुछ सवाल पूछना चाहती हूं जी आप मुझे बताइए कि क्यूंकि आप डीलर है यहां पर आटे डाल चावल और इन सब चीजों की इस मार्केट में यहां पर तो सब कुछ मिलता है माश आप जल रहे हैं आटे का क्या प्राइज है आप अभी थर्टी टू रुपीस पर केजी और क्यूंकि आशियना आट ख्यामान के ज्याद हम ज्यादा खाते हैं चावल और यह सारी चीज़े तो आप चावल का भी रेट बताजिए क्योंकि कश्मीरी चावल ज्यादा था थे हमारी जो रियास्त एक हिस्सा पार में है वहाँ पर माह रमजान में वहाँ के जो लोग हैं वो महेंगाई से लाचार हैं और वहाँ पर आटा जो है 1.5% 1.5% केजी में बिक जाए है और 4.5% 4.5% केजी में तो क्या आप वहां की गवर्मेंट को कुछ मेसेज दे सकते हैं कि किस तरह से इनकी रेट्स कम किये जाएं ताकि वहां के लोगों को थोड़ी राहत मिले, खास करके माहे रमजान में? मतलब यह जो हमारा हमसाया मुलक है, आप उसकी बात कर रहे हैं? नोट हमसाया मुलक बट जो हमारी रियासत का हिस्सा उनके पास है, मैं उस प्योगी की बात कर रहे हूँ, जो वहां पे लोगों, लोग लाचार हो चुके महंगाई के अंडर, उनकी बात कर रहे हूँ कि वहां पे रेट्स कैसे कम किये जाएं, आप क्या एडवाइस देना चा किलो वाले टीन में अभी तीन-तीन सो, चार-चार सो रुपया भी काम हो रहा है, तो इससे लोगों को भी फाइदा हो गया, लोग खुश हो रहे है, पबलिक खुश हो रही है, तो हम भी खुश हो रहे हैं, उतरना चाहिए, काम होना चाहिए इसे, आपको लगता है कि महीर अधर ने रेट या बढ़ गए या उतने ही है, जतने माहीर रमजान से पहले है, माहीर रमजान में तो रेट तो रही है, खाली थोड़ा बहुत वह डेट का रेट चड़ गया, खुशूर का, तो बाकी उतर रहा है रेट, क्योंकि वह तो हम इंपोर्ट करते हैं, शायद उ सबस्ब्स की बात करें, फिर आप चिकन की बात करें, तो यह सारी चीजह जो है, रोज़ेदारों के लिए खास करके उन पर अबढ़ जो है गरमी के मौसंवें इस वक्त इस साल रमजान आया है, और गरमी की मौसम में भूड़ड़ड़ रोजे रखकर, वह जो है उन प इन है उनको इस तरह भेहंगाई के नीचे उनको इस तरह से दाके रखना ये बहुत ही गलत कर रही है जो हमारे पार की जो government है हम्साइं मुल्क की government है ये लोगों के साथ बहुत ही जुलम और जाती हो रही है महरे रमजान में और जैसे आपने सब्सक्राइब काश्मीर के झाल